हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में law graduates के लिए हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी में निकली लॉ ऑफिसर्स की लेटेस्ट वैकेंसीज़ के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देंगे। तो दोस्तों, ऐसी ही यूजफुल वीडियोज़ को पाने के लिए जल्दी से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपको यहाँ बताने जा रहे हैं हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी में जो law graduates के लिए वैकेंसी निकली हुई है लॉ ऑफिसर्स की। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इसके लिए जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन वो आप कहाँ से डाउनलोड कर पाएंगे। तो यदि आप चाहते हैं ऑफिशियल वेबसाइट के द्वारा, जिससे कि आपको क्लियर रहे कि कोई आपको फेक वैकेंसी तो नहीं बता रहा है, तो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर ज़रूर एक बार चेक करें। तो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है H P U S H I M L A dot in और इसका जो रिक्रूटमेंट पेज है वो आपको मिलेगा recruitment dot H P U S H I M L A dot in. इस पेज पर जब आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको वैकेंसी मिलेगी और देखिए राइट हैंड साइड दिख रहा है एडवर्टीजमेंट और उसके नीचे दिख रहा है advertisement recruitment twenty five oblique two thousand twenty one dated four one two thousand twenty two. तो इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर पाएंगे और यहाँ पर ऊपर आप देखेंगे अप्लाई जॉब, यहाँ पर आप जा कर के अप्लाई कर पाएंगे, रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। तो चलिए डिटेल से जान लेते हैं इस वैकेंसी के बारे में। तो दोस्तों, आपके सामने स्क्रीन पर हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी के द्वारा जारी ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। ये नोटिफिकेशन आपका 4 जनवरी 2022 को जारी किया गया था। तो यहाँ पर जो इसके लिए एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो रहे हैं वो 7 जनवरी 2022 से स्टार्ट होंगे और इसकी जो लास्ट डेट है अप्लाई करने की वो है 29 जनवरी 2022। इस टाइम पीरियड में आप इसके लिए फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे ऑनलाइन। तो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट मैंने आपको बताई। अगर डायरेक्टली रिक्रूटमेंट पेज पर पहुंचना चाहते हैं तो W W W dot recruitment dot H P U S H I M L A dot in पर जा सकते हैं और अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए डिटेल से जान लेते हैं वैकेंसीज़ के बारे में। तो दोस्तों, यहाँ पर डिफरेंट टाइप की वैकेंसीज़ निकली हुई हैं, लेकिन यहाँ पर हम सिर्फ आपको Legal फील्ड की जो वैकेंसी है उसके बारे में बताएंगे। तो जब आप इसी नोटिफिकेशन के आएंगे सीरियल नंबर 10 पे, तो ग्रुप, अ, कैटेगरी सी में आपको मिलेगी वैकेंसी Law Officer की। तो दोस्तों, यहाँ पर जो Law Officer की वैकेंसी है उसका जो पे स्केल है 10,300 से लेकर के आपका 34,800 का है और इसका ग्रेड पे है 4,400 का। इसमें अगर नंबर ऑफ वैकेंसीज़ की बात करें तो यहाँ टोटल 3 वैकेंसीज़ हैं। यहाँ पर क्वालिफिकेशन क्या मांगी गई है तो आपके पास लॉ डिग्री होनी चाहिए किसी भी मान्यता प्राप्त इंस्टीट्यूट या यूनिवर्सिटी से। उसके बाद जो है मिनिमम 5 ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए एज ए एडवोकेट वर्क करने का, किसी भी कोर्ट में हो वो यहाँ पर मान्य होगा। उसके बाद बात कर लेते हैं एप्लीकेशन फ़ीस क्या पे करनी होगी। यदि आप जनरल कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं या ओबीसी कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं तो यहाँ पर आपके लिए जो है, यदि आप कैटेगरी बी की वैकेंसी है तो 2000 है और कैटेगरी सी डी की है तो 1200 है। तो यहाँ पर हमारी कैटेगरी सी की वैकेंसी थी Law Officer की, तो इसके लिए 1200 रुपये पे करने होंगे आपको। वहीं अगर आप जो है एससी हैं, एसटी हैं या ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं हिमाचल प्रदेश के, तो उस समय आपके लिए only 600 rupees fees पे करनी होगी।
तो दोस्तों यहाँ पर आपको फॉर्म ऑनलाइन ही अप्लाई करना होगा और उसके बाद जो फीस है वो भी आपको ऑनलाइन ही पे करनी होगी, इसके अलावा कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि Law Officer की जो vacancy है इसके लिए सिलेबस क्या होगा। तो दोस्तों यहाँ पर जो एग्ज़ाम है वो एक ही पार्ट में होने वाला है। तो उसके लिए देखिए यहाँ पर जो एग्ज़ाम का सिलेबस है तो सबसे पहले जनरल इंग्लिश है। जनरल इंग्लिश में दस क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और दस मार्क के होंगे। और यहाँ पर जनरल हिंदी भी पूछी जाएगी, टेन क्वेश्चंस होंगे और टेन मार्क्स के होंगे। उसके बाद जनरल नॉलेज है, इंक्लूडिंग आपका हिमाचल प्रदेश से रिलेटेड जो जनरल नॉलेज है, करंट अफेयर्स है और साइंस और सोशल साइंस से रिलेटेड भी क्वेश्चंस होंगे। यहाँ पर ट्वेंटी क्वेश्चंस होंगे ट्वेंटी मार्क्स के। उसके बाद जो लॉ डिग्री का मीन्स एलएलबी डिग्री में जो आपका सिलेबस होता है उस सिलेबस से आपसे फोर्टी फाइव क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, वो भी फोर्टी फाइव मार्क्स के होंगे। इस प्रकार से ये जो एग्ज़ाम होगा आपका एट्टी फाइव मार्क्स का होगा और इसमें एट्टी फाइव क्वेश्चन ही होंगे और इसमें जो आपकी निगेटिव मार्किंग है वो भी है। और अब बात कर लेते हैं कि उसके बाद जो है फिफ्टीन मार्क्स का आपका जो डॉक्यूमेंटेशन है उसमें जो भी एक्स्ट्रा एलिजिबिलिटी आपके पास या एक्सपीरियंस रखते हैं आप, अच्छा नॉलेज है, तो उस समय आपको यहाँ पर फिफ्टीन मार्क्स रखे गए अलग से। इस प्रकार ये जो एग्ज़ाम होगा आपका टोटल हंड्रेड मार्क्स का होगा और इसमें जो भी एलिजिबल कैंडिडेट्स अच्छे मार्क्स लाएंगे उनको यहाँ जॉब का चांस मिलेगा। तो दोस्तों लास्ट में बात कर लेते हैं कि एज क्राइटेरिया क्या होगा। यहाँ पर मिनिमम एटीन ईयर्स है और मैक्सिमम फोर्टी फाइव ईयर्स एज रखी गई है और ये जो एज काउंट होगी वो ट्वेंटी नाइन जनवरी two thousand twenty one twenty two से काउंट होगी। बहुत बहुत धन्यवाद।